रहा था combination के combination मैंने क्वेश्चन कराया बेसिक फार्मूले पे बताया कैसे कैसे होते हैं N C zero N zero कैसे निकाला जाता है, उसको प्रूफ क्या होता है, कैसे निकाला, ठीक। उसके आगे क्वेश्चंस करा रहे हैं। उसके आगे क्या है, एक फार्मूला नया लेके आए हूँ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, डंडा मारो। डंडा मारो में आप क्या करते हैं, देखिए हमारे कहने का मतलब ये है N C R N C R यदि यहाँ पे एन सी आर है तो इसको हम अगेन कैसे डिनोट कर सकते हैं, लिख सकते हैं इसको यहाँ पे N upon R multiply N minus one C R minus one लिखा जा सकता है। इसको लिखते हैं, इसे डंडा मारो कहते हैं। यदि आपको डंडा मारा जा रहा है तो एक ऊपर से एक नीचे से निकलेगा, ठीक। यदि आपको पैर में डंडा मारा गया है तो आप हाथ से पैर से दोनों कूदेंगे, जंपिंग करने करना है, ठीक। समझ में आ गया। यदि इसको अगेन हम चलते हैं, अगेन करें, फिर से इसको एक बार रिपीट डंडा मार देते हैं तो N upon R multiply N minus one upon R minus one multiply N minus two upon C R minus two. ये ऐसे चलते जाता है। क्वेश्चंस लगाते वक्त हम इसको यूज करते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसका विशेष ध्यान रखेंगे। आगे क्वेश्चन इसी पे करा रहा हूँ। पे इसको मैंने लिखा थोड़ी देर के लिए seventeen C three equal to, again जैसे हमने इसको पुटअप किया तो हमारे पास क्या आया, seventeen upon three multiply sixteen C two, फिर अगेन किया seventeen upon three multiply sixteen upon two multiply fifteen upon one, ठीक। फिफ्टीन अपॉन वन यहाँ पे फिर अगेन हमने इसको किया, देखिए क्या हो जाएगा, seventeen upon three multiply sixteen upon two multiply fifteen upon one multiply multiply fourteen C zero, ठीक। फोर्टीन सी जीरो यहाँ पे ये क्या हो जाता है, fourteen C zero equal to one. विशेष ध्यान रखेंगे, ये वन होता तो हमारे पास आंसर क्या आ रहा, देखें seventeen upon three multiply sixteen upon two multiply fifteen, cancel out करेंगे तो आंसर आ जाएगा मल्टीप्लाई वन, ठीक। अब इसको सॉल्व करते हैं, जो हमने combination का रूल बताया था उसके अकॉर्डिंग सॉल्व करके देखते हैं यही आ रहा नहीं आ रहा। तो हमने वहाँ पे लिखते हैं, देखिए क्या लिखते हैं, factorial seventeen upon factorial three multiply fifteen minus three factorial bracket में।
अगेन जैसे इसको हम सॉल्व करेंगे, सिंप्लीफिकेशन करते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाता है, देखिए seventeen factorial upon three factorial multiply fourteen factorial. अब इसको हम सॉल्व कर रहे हैं तो हो गया seventeen sixteen fifteen multiply fourteen factorial upon ये हो जाएगा three multiply two, two multiply one multiply fourteen, fourteen factorial है। ये फोर्टीन फैक्टोरियल, ये फैक्टोरियल कैंसिल, तो हमारे पास क्या बचा देखिए, नीचे टू थ्री टू थ्री, ऊपर है फिफ्टीन सिक्सटीन सेवनटीन। तो यहाँ से इस मेथड से लगाएं या इस मेथड से लगाएं, सेम क्वेश्चंस आता है। यूज आपको कौन सा मेथड करना है, कौन सा अच्छा लगता है, उस मेथड को आप फॉलो करेंगे, उसकी अकॉर्डिंग क्वेश्चंस लगाएंगे। ठीक, I hope समझ में आया होगा। आगे चलते हैं, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं combination के, जब विशेष ध्यान रखेंगे तभी लगा सकते हैं, नहीं तो क्वेश्चंस गलत होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। ठीक, आगे चलते हैं। आगे यहाँ पे एक फार्मूला बहुत अच्छा है, यहाँ पे होता है N C X plus N C Y equal to N C X plus Y. यहाँ पे X plus Y, X Y equal हो सकते हैं। ठीक है, एक्स वाई इक्वल होंगे तो X plus Y equal to N हो जाएगा। ठीक है, इक्वल नहीं होंगे तब भी एन होगा, विशेष ध्यान रखेंगे। यहाँ पे हम इसको प्रूव करते हैं, क्वेश्चन लगाते हैं, विशेष ध्यान रखेंगे। या यहाँ पे अगेन हो जाता है factorial N C P plus N C Q equal to N C P plus Q. तो यहाँ पे P not equal to Q where P plus Q equal to N. ठीक, ये क्वेश्चंस हैं, यहाँ पे फार्मूले हैं, फार्मूले को विशेष ध्यान रखेंगे क्वेश्चन लगाते वक्त। फार्मूला बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं, combination में ध्यान रखेंगे आप किस प्रकार से काम करते हैं उसको देखना है। आगे आगे चलते इसी कड़ी में आगे क्वेश्चन कराता हूँ, फार्मूला बताता हूँ, बहुत अच्छा फार्मूला, उसको विशेष ध्यान रखेंगे। यहाँ पे एक फार्मूला हो जाता है हमारे पास N C R, N C R upon N C R upon N C R minus one, N C R minus one equal to ये क्वेश्चन हो जाता है हमारे पास। क्या होता है देखिए, जब भी इसको यूज करेंगे तो हमारे पास हो जाता है एन, नीचे वाले को माइनस करते हैं, यहाँ पे minus R plus one upon में जो ऊपर वाला नंबर होता है उसको रखते हैं। यहाँ पे कैसे रखेंगे, यहाँ पे हो जाता है आर, विशेष ध्यान रखेंगे। अगेन मैं क्वेश्चन कराता हूँ, यहाँ पे लिखते हैं जैसे N plus one ओपन है, खुला है, खींच लो अपनी और N C R plus one upon यहाँ पे लिखेंगे N plus one C R. तो यहाँ पे कहने का मतलब ये है, देखिए यहाँ पे हमारे पास इस नंबर में, इस नंबर में क्या है, एक नंबर का डिफरेंस होना चाहिए, एक नंबर का डिफरेंस होगा। यहाँ पे देखिए इस नंबर का डिफरेंस है, यहाँ पे तुम्हारे पास क्या होता है, N plus one minus R upon यहाँ पे आर प्लस वन. ये क्वेश्चन हो जाता है, विशेष ध्यान रखेंगे, देखते रहिए आगे क्वेश्चंस कराते रहेंगे। धन्यवाद।